हेलो डियर स्टूडेंट्स, बच्चों GK के सब्जेक्ट में हम पढ़ रहे हैं आपका साइंस पार्ट, और इसमें आप अपनी GK की टेक्स्ट बुक और नोटबुक निकालिए। आपके साइंस पार्ट में हम पढ़ रहे थे Doctor Words, यानी कि डॉक्टर जो जो वर्ड्स यूज़ करते हैं उनके बारे में। तो लास्ट वीडियो में हमने फर्स्ट और सिक्स तक हमने इसको पढ़ लिया था। आज हम पढ़ेंगे सेवन से इलेवन तक। ओके, यानी कि इसे हम फाइनल करेंगे आज। तो लास्ट वीडियो में हमने क्या पढ़ा था कि देखिए कुछ डिजीज़ होती हैं, कुछ मेडिकल कंडीशन होती हैं जिनको लेकर हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं, और उन डिजीज़ के लिए या उन मेडिकल कंडीशन के लिए या जो भी दिक्कत होती है, जो भी बीमारी होती है हमें या किसी और को, तो उस बारे में डॉक्टर्स के अपने अलग-अलग वर्ड्स होते हैं, वो अलग-अलग वर्ड्स यूज़ करते हैं उस कंडीशन के लिए या उस डिजीज़ के लिए। तो उनके ही बारे में हम यहाँ पर पढ़ रहे थे। तो आज देखिए हम पढ़ेंगे सेवन नंबर से, condition that can be cured by medical treatment. ये सेवेंथ पार्ट आप देख रहे हैं। तो इसमें कहा जा रहा है कि ऐसी condition that can be cured, जिसे हम क्योर्ड कर सकते हैं, यानी कि जिसे हम ठीक कर सकते हैं बाय मेडिकल ट्रीटमेंट, यानी कि हॉस्पिटल में जाके उसका ट्रीटमेंट किया जाए और उसको हम ठीक कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिए सेवन, सेवन नंबर पे हमने इस तरह से ये डाउन में हमने लिखना है। तो टी दिया है और एक और लेटर है ए, तो यहाँ पर आएगा बच्चों ट्रीटेबल, ट्रीट करना लिखा है यहाँ पर, that can be cured by medical treatment, यानी कि मेडिकल ट्रीटमेंट करके हम उसे ठीक कर सकते हैं। ठीक है, तो वो होता है ट्रीटेबल डिजीज़, ऐसी डिजीज़ जो ट्रीटेबल है या जिसे हम ठीक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आएगा ट्रीटेबल। ओके, अब एट्थ देखिए, affecting young children. Affecting young children यानी कि ऐसी डिजीज़, ऐसी बीमारी, ऐसी दिक्कत, परेशानी जो कि यंग बच्चों को यानी छोटे बच्चों को होती है। तो एट्थ देखिए, ये है एट्थ नंबर, और यहाँ पर एट्थ कहाँ है ये देखिए, ठीक है, तो क्या है कि यहाँ पर जैसे आपने अक्सर देखा होगा कि जो छोटे बच्चे होते हैं उनको कुछ बिहेवियर, उनके बिहेवियर में कुछ क्या होता है, कुछ उनके बिहेवियर में कुछ चेंजेस आते हैं, आ, कुछ उनको उनकी आ, कुछ परेशानी होती है, फिजिकल हो गई या उनके या मेंटल हो गया या किसी भी तरह की जो दिक्कत परेशानी बच्चों के बिहेवियर में होती है, तो ऐसी डिजीज़ को, ऐसी प्रॉब्लम्स को, ऐसी मेडिकल कंडीशन को हम क्या कहेंगे? तो एट्थ में दिया है, यहाँ पर थ्री लेटर्स दिए गए हैं, आई ए एन, तो यहाँ पर आएगा बच्चों इन्फेंटाइल। ओके, इन्फेंटाइल। ये हम ये जो जो भी वर्ड्स अभी हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं उसे हम अपनी अपनी नोटबुक में लिखेंगे भी। आपने लास्ट वीडियो में भी लिखा था, तो इसको भी हम अभी नोटबुक पे लिखेंगे। ओके बच्चों, तो अब देखिए नाइन्थ, फर्स्ट हमने पढ़ लिया था लास्ट वीडियो में, आज अभी हम सेवन से लेकर आगे पढ़ रहे हैं। तो सेवन, एट्थ और नाइन्थ। नाइन्थ पे क्या है? A disease that spreads through water. ऐसी डिजीज़ जो स्प्रेड करती है, यानी कि जो फैलती है थ्रू वाटर, यानी कि पानी के माध्यम से, पानी के थ्रू जो बीमारी होती है, जो फैलती है, उसे क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे देखिए नाइन्थ है ये, ये देखिए नाइन्थ, ये कैसे है? अभी तक हमने, अभी जो हमने सेवेंथ, एट्थ या जो भी अभी तक हम पढ़ रहे थे सेकंड से लेकर एट्थ तक, ये है कैसा? डाउन, यानी कि हम इसे इस तरीके से फिल कर रहे थे। ये जो क्रॉस वर्ड है इसे हम ऐसे सेकंड को हमने डाउन में किया, थर्ड को भी डाउन में, फोर्थ को भी डाउन में, ये सारे अभी तक हमने कैसे किए थे? डाउन में किए थे। लेकिन अब कैसा है? अब हम नाइन्थ, ये देखिए क्रॉस में आ गए हैं, जैसे हमने फर्स्ट वाला फिल किया था ऐसे इस क्रॉस में, ठीक है। तो ये क्रॉस वर्ड भी हमको फिल करना है। तो देखिए नाइन्थ वाला, नाइन्थ ये है, ये क्रॉस में है ऐसे। डब्ल्यू यहाँ पे एक लेटर दिया गया है और लास्ट एक और वर्ड लेटर है एन। तो ये कौन सी डिजीज़ है बच्चों? A disease that spread through water, पानी से फैलने वाली जो बीमारी है, जो डिजीज़ है, उसे कहेंगे वाटर बॉर्न। यहाँ पर हम लिख देंगे वाटर बॉर्न। ओके बच्चों, नेक्स्ट देखिए tenth, a disease that gradually gets worse. A disease that gradually gets worse, यानी कि वर्स मतलब होता है बद से बदतर, यानी कि जो खराब स्थिति में जा रही है ऐसी disease. A disease that gradually, gradually का मतलब होता है कि लगातार, गेट्स वर्स यानी कि जो खराब होती जा रही है, ऐसी डिजीज़ जो दिन ब दिन जो है और बिगड़ती जा रही है। कोई ऐसी बीमारी जो हमको काफ़ी लंबे समय से है या किसी को भी लंबे समय से है और उसके समय के साथ साथ वो और ख़राब होती जा रही है, वो स्थिति, वो बीमारी और ज़्यादा बढ़ती जा रही है, ऐसी बीमारी को हम क्या कहेंगे? देखिए टेंथ है ये पॉइंट, और डी दिया है, एन और ए, तो इससे जो वर्ड बनेगा बच्चों वो बनेगा डिजेनरेटिव। यहाँ पर लिखेंगे डिजेनरेटिव। कैसे लिखेंगे ये हम अभी नोटबुक में लिख के समझेंगे। लास्ट देखिए eleventh, caused by a fungus. Fungus एक तरह का बैक्टीरिया होता है जो हमारे शरीर में, हमारी जो बाहर जो स्किन होती है उसको ख़राब कर देती है। और ऐसी बीमारी को क्या कहते हैं? देखिए इलेवेंथ पॉइंट है ये, यहाँ पर एफ दे रखा है और जी, तो यहाँ पर आएगा फंगल। फंगल इन्फेक्शन आपने सुना होगा कि जब भी हमारी स्किन में कोई दिक्कत परेशानी होती है, खुजली होती है, तो वो अक्सर किस चीज़ से होती है? वो फंगस से होती है। तो फंगस का मतलब हमारी स्किन को वो ख़राब कर देती है, तो उसे कहा जाता है फंगल। तो आपने जो अभी तक पढ़ा है वो देखिए, लास्ट में, लास्ट वीडियो में आपने फर्स्ट से सिक्स तक पढ़ा था, तो वो आपने देखा ये लिखे थे, इस तरीके से आपने फर्स्ट से सिक्स तक लिखा था। आज हमने सेवन से इलेवन तक पढ़ा, तो कौन-कौन सी बीमारी के नाम हमने, कौन-कौन सी डिजीज़, कौन सी मेडिकल कंडीशन में यूज़ होने वाले वर्ड्स हमने आज सीखे, वो है यहाँ सेवन से इलेवन। तो इसमें देखिए आज वहीं से आप आगे लिखना शुरू कीजिए सिक्स नंबर से। सबसे पहले हमने कौन सा आ, क्या पढ़ा था? ऐसी डिजीज़ जो ट्रीटेबल है, जिसका ट्रीटमेंट किया जा सकता है, तो ट्रीटेबल। ओके, फिर हमने क्या पढ़ा? अक्सर बच्चों में जो बीमारियाँ जो होती हैं, जो प्रॉब्लम उनके बिहेवियर में होता है, उस कंडीशन को क्या कहा जाता है? इन्फेंटाइल, एट्थ नंबर पे। नाइन्थ में हमने क्या पढ़ा कि पानी से, वाटर से होने वाली जो, जो वाटर से फैलने वाली जो बीमारी होती है उसे कहा जाता है वाटर बॉर्न।
टेंथ, टेंथ में हमने पढ़ा कि जो लंबे समय से चली आ रही बीमारी और और ज़्यादा ख़राब होती जा रही है स्थिति, वो बीमारी और दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है, उसे कहा जाता है डिजेनरेटिव। और लास्ट में हमने पढ़ा इलेवेंथ पे कि हमारी स्किन में जो खुजली होती है, जो हमारी स्किन ख़राब हो रही होती है एक बैक्टीरिया के कारण, फंगस के कारण, उसे हम कहेंगे फंगल, फंगल इन्फेक्शन। ओके बच्चों, तो ये आपने अपनी नोटबुक में लिखना है और लिखने के बाद ये पूरा जो वीडियो है एक बार फिर से रिवाइज़ करना है और इसको अच्छे से लर्न करना है। ये जो मेडिकल जो कंडीशन है, जो मेडिकल लाइन में जो Words जो यूज़ किए जाते हैं, ये सारे आपने क्या करने हैं, लर्न करने हैं बच्चों। ओके, ठीक है।